अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम देखेंगे राय दही के संदूक से ईवीएम मशीन तक का सफ़र। जैसा कि मैंने आपको इससे पहले भी बताया कि पहले जो उन्नीस सौ इक्यावन से बावन के दरमियान में जो वोट होते थे वो किस तरह से होते थे कि जो है बैलेट बॉक्स का इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन जो है अब ईवीएम मशीन का जो है दौर शुरू हुआ और जो ईवीएम मशीन का दौर शुरू होने के अंदर जो है हम देख रहे हैं कि किस तरह से अपने काम को अंजाम दिया जा रहा है, है ना। तो आज हम देखेंगे आज़ाद भारत में पहला इलेक्शन उन्नीस सौ इक्यावन के दरमियान में हुआ, उन्नीस सौ इक्यावन से बावन के दरमियान में हुआ। इसके ज़रिए से जमहूरियत को एक शक्ल देने का आगाज़ किया गया। जिस तरह से हम देखते हैं कि आज़ाद भारत में जिस वक्त में इलेक्शन होते थे तो उस वक्त के अंदर इस तरह का मामला पाया जाता था कि वोटर बैलेट के ज़रिए से वोट होती थी। एक फ़र्द है राय दहिंदगान अगर आता है और वो वोट देता है तो उसके अंदर कुछ लोगों के जो नाम दिए जाते थे उसमें से एक शख्स को जो है वो मुंतखब करता था और मुंतखब करने के बाद में उसको स्टैम्प यानी ठस्सा लगाकर जो है वो बैलेट बॉक्स के अंदर जो है अपनी पर्ची चीट डालता था। लेकिन अब जो मामला जो है इसके बरक्स से चल रहा है, जैसे कि उन्नीस सौ नब्बे की दुहाई से इलेक्ट्रॉनिक मशीन यानी ईवीएम मशीन का इस्तेमाल किया जाने लगा, शुरू हुआ। और इस मशीन का जैसे ही इस्तेमाल शुरू हुआ तो इसके अंदर सबसे पहले तो जो है बाखूबी जो है हम एक बात हमें देखने को मिलती है कि इसमें आसानी जो है अपने काम के अंदर जो है आसानी होने लगी। आसानी इस तरह से होने लगी कि अगर जो है इंतखाबात के नताइज जो सामने आते हैं वो जो है फ़ौरन जल्दी से जल्दी इसके नताइज आ जाते हैं। और उसी के साथ साथ के अंदर नताइज के साथ साथ के अंदर क्या होता है कि हमारा वक्त बचता है और जो माजूर हजरात होते हैं, माजूर हजरात भी जो है बाखूबी जो है आसानी से जो आकर जो है बटन को प्रेस कर कर अपना वोट दे देते हैं। इसी के साथ साथ में हमने देखे कि उन्नीस सौ इक्यावन से बावन के दरमियान में जो वोट होता था तो उसके अंदर से अगर किसी शख्स को कोई वोट पसंद ना आए या कोई जो अपना जो रहबर पसंद ना आए तो उसको तब भी जो उसमें वोट डालना होता था। लेकिन उन्नीस सौ नब्बे की दुहाई से जैसे ही इलेक्ट्रॉनिक मशीन का ईवीएम मशीन का जो इस्तेमाल शुरू हो, शुरू हुआ तो उस दौर के अंदर हमें देखने को मिलता है कि उसके अंदर जो एक हमें जो है एक ऑप्शन भी आना शुरू हुआ, जिस ऑप्शन का नाम है N O T A, none of the above, यानी इनमें से कोई नहीं। अगर कोई फ़र्द जो है राय दहिंदगान वोट देने के लिए आता है, ईवीएम मशीन के अंदर वोट देने आता है और उसे इस तरह से लगता है कि मुझे इनमें से कोई शख्स पसंद नहीं है, तो वो जो है नोटा का बटन प्रेस कर कर जो है अपना वोट डाल सकता है। और इसी के साथ साथ में हम देख रहे हैं कि माहौलियात के अंदर तहफ़्फ़ुज़ होने लगा कि जिस पहले जो है इलेक्शन होते थे तो उस वक्त के अंदर इस तरह से मामला होता था कि उन्नीस सौ इक्यावन से बावन के दरमियान में जो इलेक्शन हुए उसके अंदर जो है शजरकारी का जो है ज़्यादा जो है कटाई शटाई वाला जो है दरख्तों की कटाई ज़्यादा पैमाने पर होती थी। लेकिन अब जो है इस तरह से मामला नहीं हो रहा, बल्कि ईवीएम मशीन आने से सारे कामों के अंदर जो है आसानी होना शुरू हो गई, वक्त जो है इंसान का बचने लगा और जो है उसके नताइज हमारे सामने जो है जल्द से जल्द फ़ौरन आने लगे। तो।